हेलो दोस्तो हमारे चैनल पर आपका हारदिक स्वागत है दोस्तो आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे पैरो के दर्द का इलाज पैरो का दर्द पल भर में हो जाएगा गायब ट्राइ करें ये पांच घरेलू नुस्खे दोस्तो ज़्यादा देर तक खड़े रहने या फिर चलने की वज़े से पैरो में दर्द की शिकायत होना वैसे तो आम समस्या है लेकिन अगर आपके पैरो में हर दिन दर्द रहता है और उसके साथ ही कमजोरी भी मैसूस होती है तो इस समस्या को हलके में ना ले पैरो में बार-बार होने वाले दर्द से निजात पाने के लिए आमतोर पर लोग डॉक्टर की मदद लेते हैं लेकिन अगर आप कुछ घरेलू नुस्खो को इस्तिमाल करके अपने पैरो की देख भाल करेंगे तो आपको इस समस्या से काफी हद तक रहत मिल सकती है दोसो चलिए आपको बताते हैं वो पांच उप्चार कोन से हैं जो आपके पैरो का दर्द पल भर में गायब कर देंगे दोसो इन नुस्खों से किसी नुकसान का भी डर नहीं है पैरो के दर्द को मिटाने का पहला नुस्खा सूजन, मोच या एठन की वज़े से अगर आपके पैरो में दर्द हो रहा है तो फिर इस से रहत पाने के लिए आप सिर्के का इस्सेमाल करें सिर्का पैरो में होने वाले दर्द का कारगर इलाज है इसके लिए एक पाल्टी गरम पानी में दो बड़े चमच सिर्का मिलाईए और एक छोटा चमच सेंधा नमक मिलाईए अब इस पानी में अपने पैरो को करीब 20 मिनिट के लिए डुबा कर रखें इस नुस्के से आपको तुरंट आराम मिल जाएगा दूसरा नुस्का सेंधा नमक पैरो के दर्ष से निजार दिलाने के लिए एक असरदार घरेलू नुस्का है इस नुस्के को अज़वाने के लिए एक टप में गरम पानी डाले फिल उसमें 2-3 चमच सेंधा नमक डालिए इसके बाद टप में अपने पैरो को 10-15 मिनट के लिए डाल कर रखें इससे आपको पैरो के दर्ष से तुरंट आराम मिल जाएगा तीसरा नुस्का पैरो के सूजन और असहनिय दर्ष को कम करने के लिए आईस थेरेपी एक कारगर नुस्का माना जाता है इस नुस्के को आजमाने के लिए एक छोटे से प्लास्टिक की धैली में कुछले हुए बर्ष के कुछ टुकडे डाले और दर्ष को दूर करने के लिए सर्कुलर मोशन में परभावित हिस्से की मालिश करें इससे पैर की सूजन कम हो जाएगी लेकिन ध्यान रहे की आइस पैक का उपयोग एक वक्त में दस मिनट से ज्यादा देर नहीं करना है चोथा नुस्का लोंग का तेल लोंग का इस्तेमाल सदियों से ओशदी के रूप में किया जाता है खासकर लोंग के तेल को सिरदर्द और जोडों के दर्द को दूर करने वाला एक अद्भू तेल माना गया है पैरों के दर से रहत पाने के लिए लोंग के तेल से पैरों में धीरे-धीरे मालिश करें बहतर परिणाम के लिए दिन में दो से तीन बार इस तेल से अपने पैरों की मालिश करें, आपको तुरंत अराम आ जाएगा पांचवानुसका सरसो के बीजों से दोसों, सरसो के बीजों का इस्तेमाल आम तोर पर शरीर से विशाक पदार्थों को निकालने, रक्त परिसंचरण में सुधार करने के लिए किया जाता है इसके अलावा सरसो के बीज, पैरों के दर्द और सूजन को दूर करने के काम भी आता है पैरों के दर्द से राहत पाने के लिए सरसो के कुछ बीजों को लेकर पीस ले और फिर इन्हें एक बाल्टी गरम पानी में मिलाएं फिर अपने पैरों को इस पानी में 10-15 मिनिट के लिए डाल कर रखें, आपको आराम मिल जाएगा दोस्तों ये 5 गरेलों नुस्के हैं जिनका इस्तेमाल करके आपके पैरों का दर्द जल्दी से गायब हो जाएगा और ये बेहद कारगर नुस्के हैं इसलिए अब जब भी आपके पैरों में दर्द की शिकायत हो तो इन घ्रेलू नुसकों को इस्सेमाल करके जरूर देखे आपको तुरंत आराम आ जाएगा दोस्तों ये थी हमारी वीडियो अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए प्लीज लाइक और शेयर जूर कीजिए और साथ में हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बैल का आइकोन है वो भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी आने व सबी वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहें धन्यवाद दोस्तों